गुट मॉर्निंग चिल्रेन चिल्रेन हमने स्वर में अ से बड़े उ तक लिखना सीख लिया है है ना? बुक में भी और नोट बुक में भी और अब हमें अ, आ, इ, इ, उ और उ की पहचान भी हो गई है अच्छे से है ना? और हमने अ, आ, इ, और, उ, से रिलेटिड बहुत सारी चीजों के नाम भी लर्न किये थे जो अभी तक आपने लर्न कर लिये होंगे है ना? तो चिल्रेन आज हाँ औ, आ, इ, इ, उ, उ, को एक साथ नोट बुक में लिखना सिखेंगे ठीके? तो चलिए शुरू करते हैं तो आपको क्या करना है? आपको अपनी नोट बुक में यहाँ लेफ्ट साइड में डेट मेंशन करनी है और यहाँ पे आप क्लास फ़क मेंशन करोगे ठीके? तो चिल्रेन यहाँ देखिए मैम ने आ, आ, इ, उ, औ, एक साथ लिखेंगे ठीके? तो चलिए शुरू करते हैं तो चिल्रेन आपको पता है ना स्वर में सबसे पहले कौन सा ख्षर आता है? येस ओ, ठीके? तो हम यहाँ पे ओ बनाएंगे, ओ बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या करते हैं? क्या बनाते हैं? येस कमबाइन कर्व, अब हम कमबाइन कर्व बनाएंगे ठीके? फिर हम क्या करेंगे? फिर हम एक स्टेंडिंग लाइन बनाएंगे यहाँ पे अब हम क्या करेंगे? अब हम कमबाइन कर्व को और स्टेंडिंग लाइन को एक स्लीपिंग लाइन से मिला देंगे फिर हम sleeping line से और कसा ढग देंगे ये हमने कौन साक्षर बनाया ओ ठीके अब हम यहाँ पे क्या बनाएंगे और आ बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या बनाएंगे येस ओ क्या बनाएंगे ओ ये देखो हमने ओ बना लिया अब हम क्या करेंगे एक और standing line बनाएंगे यहाँ पे है न यह आ बन गे आप अब हम आ का सर slipping line से ऐसे ढग देंगे ठीके तो children हमने आ बना लिया है अब देखिए यहाँ पे हम कौन सा अक्षर बनाएंगे येस छोटी यी ठीके और छोटी यी बनाने के लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले एक छोटी सी standing line then एक up wave curve फिर हम इस up wave curve को थोड़ा सा और उपर लेके जाएंगे और circle बनाते हुए इसकी पूँच ऐसे नीचे लेके आएंगे फिर हम sleeping line से छोटी यी का सर ठक देंगे फिर हम एक line skip करेंगे मतलब छोड़ेंगे फिर हम यह जो next line है इसमें हम अ, आ, इ लिखेंगे तो आपको भी ऐसे करना है अपनी noot book में अब यहाँ देखिए यहाँ पे मैं आपने कौन सा ख़र बनाया है येस बड़ी इ है ना हम यहाँ पे बड़ी इ बनाएंगे और बड़ी इ बनाने के लिए हम सबसे पहले क्या बनाएंगे येस छोटी सी standing line फिर हम एक up wave curve बनाएंगे फिर हम इस up wave curve को थोड़ा सा और उपर लेके जाएंगे और circle बनाते हुए ऐसे इसकी एक फूँच नीचे लेके आएंगे फिर हम sleeping line से इसका सर ऐसे ढग देंगे तो children ये कौन साक्षर बना? ये तो छोटी इ बना है ना? ये कौन साक्षर बना? छोटी इ लेकिन हमें तो बड़ी इ बनाना है तो हम क्या करेंगे? हम ये जो छोटी से standing line है ना हम इसके उपर एक कर्व लेकि आएंगे और इस standing line से ऐसे मिला देंगे तो ये हमने बड़ी इ बना लिया ठीके? अब हम यहाँ पे कौन साक्षर बनाएंगे? ओ ठीके? और ओ बनाने के लिए यानि छोटा ओ बनाने के लिए हम क्या बनाते हैं सबसे पहले? येस, combined curve हमने ये देखो combined curve बनाया फिर हम combined curve का जो ये नीचे वाला curve है इसे थोड़ा सा और उपर लेके गए ओके? तो ये क्या बन गया? छोटा ओ अब हम slipping line से छोटे ओ का सर ऐसे ढग देंगे ठीके? तो हमने छोटा ओ बना लिया है अब यहाँ देखिए हम कौन सा अक्षर बनाएंगे? बड़ा ओ ठीके? और बड़ा ओ बनाने के लिए हम क्या बनाएंगे? येस, combined curve ये देखो हमने combined curve बनाना है फिर क्या करना है? फिर combined curve का जो नीचे वाला curve है इससे थोड़ा सा और उपर लेके जाना है ठीके? फिर combined curve के जो बीच वाला डाट है यहाँ पे पैंसिल रखेंगे फिर एक downward curve बनाते हुए इसकी पूंच ऐसे नीचे लेके आएंगे ठीके? फिर हम sleeping line से इसका सर ऐसे ढग देंगे ठीके? तो यह हमने बड़ा बना लिया ओके? तो चिल्डेन आपको यह one line है न जो आपको इसमे लिखना है फिर आपको एक line skip करनी है फिर यहाँ पे आप लिखोगे ठीके? तो ऐसे ही आपको one page neatly करना है और मैम को send करना है को की चिल्डेन टेके है